Hello friends, welcome you all on YouTube channel smart exam preparation में Dr. Satyendra Tripathi. दोस्तों आपको बता दूं कि आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी ugc NET में अपीयर होना चाहते हैं। दोस्तों पेपर फर्स्ट के अपडेटेड सिलेबस को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आ, तो दोस्तों इसमें पेपर फर्स्ट का जो सिलेबस है, पहले हम लोग हिंदी माध्यम में जो दिया हुआ है सिलेबस इसको देख लेते हैं। उसके बाद जो है English मीडियम में भी जो सिलेबस इसी का दिया हुआ है पेपर फर्स्ट का, उसको देख लेंगे, ठीक है। और दोस्तों अभी हम लोग वेबसाइट पर भी चल के देखेंगे कहाँ से जा कर के आप सिलेबस को जो है हिंदी या फिर English मीडियम में जो भी आप देखना चाहते हैं जा कर के देख सकते हो, ठीक है। दोस्तों साथ ही साथ जो है पेपर सेकंड का सिलेबस कहाँ से आप जा कर के वेबसाइट से देख सकते हो उसको भी एक बार बता दूंगा कि कहाँ से जा कर के आप सारे सब्जेक्ट का। तो दोस्तों पहले हम लोग देख लेते हैं ये हिंदी माध्यम में जो सिलेबस दिया हुआ है पेपर फर्स्ट का। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये इसमें दिया हुआ है, विषय की बात करें तो ये सामान्य प्रश्न पत्र शिक्षण और शोध अभिवृत्ति, ठीक है। और ये पाठ्यक्रम में प्रश्न पत्र वन में देख सकते हो। जैसा कि इसका मुख्य मेन उद्देश्य की यदि बात करें इस पेपर का, तो जैसा कि आप जानते हो कि जैसे इसमें दिया हुआ है, इस प्रश्न पत्र का मुख्य उद्देश्य परीक्षार्थी के शिक्षण और शोध क्षमता का मूल्यांकन करना है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें हम लोग आ, सीधे जो है यूनिट फर्स्ट जो इकाई वन जो दिया हुआ है यूनिट फर्स्ट इसको देख लेते हैं। जैसा कि देख सकते हैं शिक्षण अभिवृत्ति, ठीक है। आ, दोस्तों इसमें सारे जो टॉपिक्स दिए हैं इनको आप देख सकते हो। दोस्तों वीडियो को जो है पॉज करके आप आराम से आ, सारे टॉपिक को जो है एक एक टॉपिक को आप देख लेना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब हम लोग यूनिट टू पे आते हैं। यूनिट टू जैसा कि आप देख सकते हो ये है शोध अभिवृत्ति, ठीक है। तो इसमें जैसा कि देख सकते हैं ये शोध अर्थ, प्रकार और विशेषताएं, प्रत्यक्षवाद एवं उत्तर प्रत्यक्षवाद, शोध के उपगम, इस तरह से अलग-अलग ये इसमें टॉपिक दिए हुए हैं। तो इनको आप बारी-बारी जो है ऐसे आप देख सकते हो, ठीक है। इसको दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके ज़रूर से आप इसको देख लें, टॉपिक्स हैं, ठीक है। अब यूनिट थर्ड की बात करें तो ये बोध करके दिया है। इसमें आप देख सकते हो एक गद्यांश दिया जाएगा, उस गद्यांश से पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देना होगा, ठीक है। उसके बाद जो है इकाई फोर की बात करें तो इसमें जैसा कि आप देख सकते हो ये जो है संप्रेषण, ठीक है। और दोस्तों अभी English का जैसा कि मैंने बताया आपको कि वो सिलेबस जो है English जो मीडियम में भी जो है दिया हुआ है सिलेबस, तो उसको हम लोग जो है इसके हिंदी का जब हिंदी में ये डिस्कस करेंगे उसके बाद जो है देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस संप्रेषण में आप देख सकते हो इसके टॉपिक्स आप देख लें बारी बारी। उसके बाद जो है इकाई पाँच जो करके दिया है गणितीय तर्क और अभिवृत्ति, इसमें जो टॉपिक्स दिए हैं इनको आप देख लें। तर्क के प्रकार, संख्या श्रेणी, अक्षर श्रृंखला, कूट और संबंध। उसके बाद जो गणितीय अभिवृत्ति, ठीक है, अंश, समय और दूरी, अनुपात, समानुपात, प्रतिशतता, लाभ और हानि, ब्याज और छूट, औसत आदि, ठीक है। उसके बाद जो है इकाई सिक्स की बात करें तो देख सकते हो युक्ति, युक्तियुक्त तर्क, ठीक है। इसमें जो है ये बहुत सारे टॉपिक्स हैं, इनको आप देख सकते हो, ठीक है।
आराम से देख लें इसको जो है। उसके बाद दोस्तों इकाई सेवन की बात करें, मतलब यूनिट सेवन की, तो देख सकते हैं आंकड़ों की व्याख्या। इसमें जो है आंकड़ों का स्रोत, प्राप्ति और वर्गीकरण, गुणात्मक एवं मात्रात्मक आंकड़े, चित्रवत वर्णन, ठीक है, ये bar chart, histogram, pie chart, table chart और रेखा चार्ट और आंकड़ों का मान चित्रण। उसके बाद जो है आंकड़ों की व्याख्या, आंकड़े और सुशासन, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये वेरियस से टॉपिक्स हैं, आप देख सकते हो। इकाई एट की बात करें तो सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, जिसको आईसीटी भी बोलते हैं शॉर्ट में। दोस्तों इसमें आप देख सकते हो ये वेरियस टॉपिक दिए हुए हैं, आप इसको देख लें। आईसीटी सामान्य ये संक्षिप्तियाँ और शब्दावली, इंटरनेट, इंट्रानेट, ईमेल, श्रव्य दृश्य, कॉन्फ्रेंसिंग की मूलभूत बातें, उच्च शिक्षा में डिजिटल पहलें, आईसीटी और सुशासन। <clears throat> उसके बाद इकाई नाइन की बात करें तो लोग, विकास और पर्यावरण, ठीक है, इसमें जो है बहुत सारे टॉपिक्स दिए हैं, आप इनको जो है बारी बारी सारे टॉपिक्स को वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इकाई टेन की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें दिया हुआ है उच्च शिक्षा प्रणाली, ठीक है, इसमें जो है वेरियस टॉपिक्स दिए हैं, आप देख सकते हो। जैसे दिया है उच्च अधिगम संस्थाएँ और प्राचीन भारत में शिक्षा, स्वतंत्रता के बाद भारत में उच्च अधिगम और शोध का उद्भव, भारत में प्राच्य प्रारंभिक सॉरी पारंपरिक और गैर पारंपरिक अधिगम कार्यक्रम, व्यावसायिक और तकनीकी और कौशल आधारित शिक्षा, मूल्य शिक्षा और पर्यावरण पर्यावरण परक शिक्षा, नीतियाँ, सुशासन, राजनीति और प्रशासन। <clears throat> उसके बाद इसमें टिप्पणी करके नोट करके आप देख सकते हैं दिया हुआ प्रत्येक यूनिट मॉड्यूल से दो दो अंकों वाले पांच प्रश्न तैयार किए जाएंगे, जैसा कि दिया हुआ है इसमें। उसके बाद सेकंड नंबर पर देख सकते हो, यदि दृष्टिवान परीक्षार्थी के लिए ग्राफ या चित्र वाले प्रश्न तैयार किए जाते हैं तो दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए उतने ही अंकों वाले प्रश्नों के अवतरण दिए जाए, ठीक है दोस्तों। इस तरह से ये सिलेबस हम लोगों ने हिंदी मीडियम में देखा। अब देख लेते हैं इंग्लिश में जो इसका इंग्लिश वर्जन है, ठीक है, इस सिलेबस का पेपर फर्स्ट का, तो उसको देख लेते हैं। फ्रेंड्स अब हम लोग देख लेते हैं पेपर फर्स्ट का सिलेबस जो है, जो इंग्लिश मीडियम में दिया हुआ है। जैसा कि देख सकते हैं ये subject general paper on teaching and research aptitude, ठीक है, इस पेपर का जो टाइटल है। पेपर वन में देख सकते हैं आप, जैसा कि यूनिट फर्स्ट की बात करें तो ये टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, इसमें वेरियस ये टॉपिक्स दिए हुए हैं। तो दोस्तों ये वीडियो को पॉज करके आप आराम से जो है सारे टॉपिक्स को आप देख सकते हैं। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट यूनिट जो है, नेक्स्ट यूनिट जैसा कि देख सकते हैं यूनिट टू जो है रिसर्च एप्टीट्यूड। इसमें जैसा कि दिया हुआ है आप देख सकते हैं topic research meaning, types and characteristics, positivism and post positivistic approach to research. वैसे आगे वेरियस टॉपिक्स दिए हैं दोस्तों, तो आप इनको देख लें, ठीक है। उसके बाद जो है यूनिट थर्ड जैसा कि आप देख सकते हैं कॉम्प्रहेंशन दिया है। इसमें a passage of text be given, questions be asked from the passage to be answered, ठीक है। इसमें यूनिट फोर्थ की बात करें तो कम्युनिकेशन, इसमें वेरियस टॉपिक्स दिए हैं, आप देख सकते हैं। यूनिट फिफ्थ देख सकते हैं, mathematical reasoning and aptitude, types of reasoning, number series, letter series, codes and relationships, ऐसे वेरियस टॉपिक्स दिए हैं। इसमें देख सकते हो मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, ये fraction, time and distance, ratio, proportion and percentage, profit and loss, interest and discounting, averages it etcetera, ठीक है। उसके बाद जो है यूनिट सिक्स की बात करें तो देख सकते हैं लॉजिकल रीजनिंग, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स दिए हैं। तो फ्रेंड्स आराम से इसको जो है आप ये वीडियो को पॉज करके, जैसा कि मैंने पहले बताया, आप देख सकते हो। इसके बाद जो है यूनिट सेवन, जैसा कि आप देख सकते हो ये डेटा इंटरप्रिटेशन है, इसमें भी वेरियस टॉपिक्स दिए हुए हैं, sources, acquisition and classification of data, quantitative and qualitative data, graphical representation, bar chart, histograms, pie chart, table chart and line chart and mapping of data. उसके बाद जो data interpretation, data and data and governance, ठीक है। उसके बाद जो है यदि हम लोग बात करें यूनिट एट की, तो इसमें जैसा कि देख सकते हैं इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो जिसको कि शॉर्ट में आईसीटी भी बोलते हैं। तो दोस्तों इसमें वेरियस टॉपिक्स दिए हैं, आप देख सकते हो ICT, general abbreviation and terminology, basics of internet, intranet, email, audio and video conferencing, digital initiatives in higher education, ICT and governance. उसके बाद जो है यूनिट नाइन यहाँ पे देख सकते हैं पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट। तो दोस्तों इसमें बहुत सारे टॉपिक्स दिए हैं, तो आप इसको बारी बारी जो है ये देख लें सारे टॉपिक्स जो हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे यूनिट टेन देख सकते हैं हायर एजुकेशन सिस्टम। इसमें जैसा कि देख सकते हैं institutions of higher learning and education in ancient India, उसके बाद evolution of higher learning and research in post independence India, oriental conventional and non conventional learning programs in India, उसके बाद professional teaching and skill based education, then value education and environmental education, उसके बाद जो है पॉलिसीज़, गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रे एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। उसके बाद नोट करके यहाँ पे देख सकते हैं ये वन टू ये दिया हुआ है, इसको भी देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से ये पूरा सिलेबस हम लोगों ने जो है पेपर फर्स्ट का UGC NET का देखा, ठीक है, दोनों मीडियम में, हिंदी और English में। और दोस्तों अब हम लोग चलते हैं इसके वेबसाइट पे और देख लेते हैं कहाँ से जा करके जो है आप इसको ये पेपर फर्स्ट के सिलेबस को जो है या फिर जो सब्जेक्ट का सिलेबस होता है उसको आप जा करके देख सकते हैं। फ्रेंड्स अभी जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आया है UGC NET दिसंबर 2022 का, उसके अकॉर्डिंग हम लोग देख लेते हैं कि उसके लिए जो है ये सिलेबस के लिए लिंक दिया हुआ है कि वहाँ से जाकर के हम लोग अपडेटेड सिलेबस को देख सकते हैं। तो एक बार आपको मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। इस पर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे सिलेबस की बात की गई है, हम लोग देख लेते हैं ये फोर पॉइंट यहाँ पे हाँ जैसा कि आप देख सकते हो 4.3 ये जो करके दिया है, इसमें जो है सब ये सिलेबस की बात की गई। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं updated syllabus for all NET subjects can be downloaded from the UGC website, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे वेबसाइट ये जैसा कि दिया हुआ है आप देख सकते हो W W W dot U G C net online dot in, ठीक है, ऑब्लिक सिलेबस, उसके बाद जो है dash new dot P H P ऐसे करके दिया है, ठीक है। तो दोस्तों इस वेबसाइट से जाकर के देख सकते हैं। तो चलते हैं हम लोग वेबसाइट पे और देख लेते हैं सिलेबस को। तो फ्रेंड्स जैसा कि देख सकते हैं अभी हम लोग U G C net online dot in ये वेबसाइट पे आ चुके हैं। दोस्तों इस पर जैसा कि आप देख सकते हैं ये दिया हुआ है, ये updated syllabi of U G C NET applicable from June 2019 UGC NET onwards, ठीक है, इसकी बात की गई है। दोस्तों इस पर आप देख सकते हो ये जो general paper on teaching and research aptitude paper 1 की बात की गई, तो English और हिंदी जो भी यहाँ से आप देखना चाहते हो, डाउनलोड करना चाहते हो, तो यहाँ से आप बारी बारी जा करके देख सकते हो। और वैसे ही बाकी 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 जो सारे सब्जेक्ट्स के दिए हुए हैं, अलग अलग सब्जेक्ट के आप जिस भी सब्जेक्ट का आप देखना चाहते हो अपना सिलेबस, जो भी आपका सब्जेक्ट हो पेपर 2 के लिए भी, तो ये आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से सारे सब्जेक्ट यहाँ पर जो है देख सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। दोस्तों यदि आपको आज का वीडियो यूजफुल इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो जरूर से वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। और फ्रेंड्स यदि आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम हो, यदि आपको लगता हो कि ये चैनल आपके लिए यूजफुल इन्फॉर्मेटिव हो सकता है, तो चाहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह के अपडेट्स यदि आप अपडेट रहना चाहते हैं तो चाहे तो इस चैनल से जुड़ सकते हैं। जैसे यदि आप PhD Entrance Exam की प्रिपरेशन करो या फिर नेट या फिर SET या स्लेट एग्जाम की प्रिपरेशन करो, तो दोस्तों उससे रिलेटेड कई सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल हैं। यदि आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के पेज या फिर चैनल के प्लेलिस्ट से जाकर के देख सकते हैं। या कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है उन सारे वीडियोस के लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे और साथ ही साथ जो है इस वीडियो के आई बटन में भी जो है कुछ वीडियोज़ के लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप उन सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात आपको और बताते हैं कि आप खुद से भी जो है ये UGC NET की जो वेबसाइट बताया उससे जा कर के आप खुद से भी जो है इन्फॉर्मेशन, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की गई, आप खुद से भी जो चेक कर ले, वेरीफाई कर ले, पढ़ ले, समझ ले, सेटिस्फाई हो ले, तभी इस सारी इन्फॉर्मेशन को एक्सेप्ट करें, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम लोग किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों इतना पेशेंस के साथ आज का वीडियो वॉच करने के लिए thank you, thank you so much friends.